कि अधिए अधिशन लेने के लिए आंध्र प्रदेश स्टेट की प्रोफिशनल मेरिश्ट लिस्ट 17 जुलाइ 2019 को आप सभी स्टुएंट्स के लिए सभी स्टुएंट्स को जो भी टाइम स्लॉट दी गई है उस टाइम स्लॉट पर जाकर अपना अपना डॉक्युमेंट वरिफिकेशन के लिए आप सभी स्टुएंट्स को 20 जुलाइ 2019 से लेकर के 22 जुलाइ 2019 शाम के चार वजे तक कर समय दिया गया है यह तीन दिन का टाइम अ अलग अलग बंच ऑफ स्टुडेंट्स रैंकिंग के एकॉर्डिंग टाइम स्लॉट डिवाइड की गई है जैसे 20 जुलाइ 2019 को सुबह नौ बजे से डॉक्युमेंट वरिफिकेशन स्टार्ट होगी और नौ बजे का जो टाइम स्लॉट दिया गया है नौ बजे रैंक वन स श्टुडेंट गया है इसी तरीके से हर एक घंटे पर अलग अलग टा fiance स्लॉट्ट गया है उस टाइम स्लॉट पर स्टुडेंट्स आल है डाइंग पर डॉक्युमेंट वरिफिकेशन में पाएता अब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आपको जिस एड्रेस पर जाना है वह एड्रेस है डॉक्टर एंटियाज उनिवर्सटी आफ साइंस विजय वाड़ा यह वह एड्रेस है जिस एड्रेस पर आपको अपने टाइम स्लोट के एकॉर्डिंग जो भी टाइम लॉट आपको दी गई है उस टाइम स्लोट पर आपको उस दिन उस तारीक को उपस्थित रहना है जिससे कि आप अपनी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन टाइम ली कम्प्लीट करा सके अब जब आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाएंगे तो आपको सभी ऑरिजनल के साथ साथ एक वेरिफिकेशन फीस भी वहां जमा करनी है जो डीडी के फॉर्म में आपको ले करके जाना है आपसे वह डीडी वहां पर डॉक्यूमेंट के साथ साथ ले लिया जाएगा वह डीडी जो बनेगी वह 7080 रुपीज की डीडी बनेगी और वह डीडी इन फेवर रेजिस्ट्र डॉक्टर एंटियार यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्स साइंसेस पेबल एट विजयवारा के नाम पर के फेवर में वह डीडी बनेगी तो यह 7080 रुपे की डीडी आपको साथ में लेकर के जानी है यह 7080 रुपे की डीडी आप पे करोगे जो उन्हें समिट इसके बाद मैं आपको यह भी यह भी देख लेते हैं कि क्या-kia documents आपको ज़रुज़वत पढ़ेंगे किन-किन certificates को आपको लेकर के जाना है document verification में सबसे पहले आपने जो application करा है application form fill up किया उस application form की एक print out copy आपको लेकर के जाना है उसके बाद NET UG 2019 की admit card लेकर के जाना है NET UG 2019 rank card लेकर के जाना है date of birth certificate लेकर के जाना date of birth certificate में आपकी SSC की certificate हो सकते है या फिर उससे equivalent कोई और certificate जिसमें date of birth mention किया हुँ हो वो certificate भी आप लेकर के जा सकते हैं इसके बाद 10 प्लस 2 या intermediate की mark sheet या फिर certificate आपको लेकर के आपको एक अपनी आईडी प्रूव भी लेकर के जानी में आफकेशन आई प्धीर काड़ पास्पूर्ट हो सकता है या फिर आपकी डिल हो सकती है ड्राइविंग लाइज से इसे विलंग या फिर अगर आपको इनरे केशन से बिलॉंग करते हैं और आप उस कास्ट का फाइदा उठाना चाहते हैं जैसे कि for example अधर कास्ट के लिए जो कट ओफ है वो कम गई है जो कट ओफ मार्क्स है वो कम गई है तो उसके लिए यह आपको permanent caste certificate ले करके जाना होगा अगर आप minority category से बिलोंग कर तो आपको minority certificate लेकर के जहना होगा अगर आप physically handicapped person myślaut physically disabled person है तो आपको पियेच certified भी लेकर के डौक्यमेंट verification में जाना होगा इनके अलावा आप सभी students को एक उन्डर्टेकिंग वाइट पेपर पर लेकर करें जाना है उस ऑंडर्टेकिंग जो ऊपकर? उस उकल में पछलन सोब्सक्राइप दोनों का साइन होना ज़साइड है ज़से, यह और खली. आपको यह पार्मर्ट पर्मेट पर लेकर टांव है कुदुर्ट पर द्ला पाटेकिंग काहाएगे मिल जाएगा वहाँ से डाउन लूड कर सकते हों वह ही द्राइंट आपको बना करके स्टूडेंट सांट और उनके स्टूडेंट का भी अभी सांट लुए निब है इन सभी एंड लिएन चोपई के दो यह कोपी सेल्फिर्ट लेकर के लिए मतलब दो कॉपी आपको बना लिनी है उसमें सेल्फ अटेस्टेट कर लेना है और एक चीज मैं आपको बता लेता हूं जब आप सब्सक्राइब कोई तो वह जब नहीं तो कोई बात नहीं आप लगा सकते हैं अब आते इनके अलावा आपको university feast भी लगेगी university feast और आंद्रपदेश स्टेट की college feast के बारे में भी जान लिते हैं university feast की बात करें तो अगर आप बी category से बिलॉंग करते हो कहने का मतलब है अगर आप non-domicile candidate हो और आप वहां की management quota seats के लिए apply कर दे हो private quota seats के लिए apply कर दे हो तो उसमें medical medical course के लिए 25,000 की university charges लगेंगी और dental के लिए 16,000 की university fees लगेंगी अगर आप NRI quota CITO के लिए apply कर देखो तो आपको medical course के लिए 65,500 की 65,500 की university fees लगेंगी और dental के लिए अगर apply कर रहे हो तो 40,000 की आपको university fees लगेंगी तो tuition fees में B category private colleges की सीटों में जो Indian non-domicile students हैं उनको private college की सीटों के लिए या फिर management quota की सीटों के लिए उनकी जो fees रहेगी वो 13,037,057 रुपीज की रहेगी तो यह आपको समझ में आगे कि medical की जो fees रहेगी आपकी tuition fees रहेगी वो 13,037,057 रुपीज रहेगी और dental course के लिए 5,46,976 रुपीज पर एनम आपकी charges आपकी tuition fees रहेगी tuition fees के अलावा आपको आपकी examination university fees जमा करनी है वो आपको पता चल चल चुका है और इसके अलावा जब आप document verification पे जाओगे तो आपको 7, 2018 रुपी की डीडी रेजिस्ट्रार डॉक्टर एंटियार डॉक्टर एंटियार उनिवर्स्टी आफ हेल्थ साइंस पेवल एड विजय वाड़ा के नाम पर फेवर में आपको डीडी बनाकर लेकर के जाना है तो इस वीडियो में फिलाल इतना ही इसके अलावा मैं आपको और एक बात बता देता हूं एक न्यूस जो त्री पूरा राउंड टू काउंसलिंग से आई है त्री पूरा राउंड टू काउंसलिंग की डेट्स दो दिन बढ़ा दी गई है अब रेजिस्ट्रेशन 19 जुलाय 2019 तक होने के चांसे हैं तो 19 जुलाय 2019 से लेकर तक आप अप आपके मार्ट में कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-क description box में दिएगे number को call पे call कर सकते हैं और services को avail कर सकते हैं. Thank you so much.